नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं class 10th हिंदी की हमारी Assessment Worksheet 09 यानी आंकलन कार्यपत्रक संख्या 9 को। ये आपकी 18 October 2021 की वर्कशीट रहेगी और ये Assessment Worksheet आपके प्री बोर्ड एग्जाम, आपके बोर्ड एग्जाम दोनों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगी, क्योंकि इनमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, बहुत सारे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जो हमने डिस्कस किए थे और इन्हीं क्वेश्चंस के आपके प्री बोर्ड और बोर्ड एग्जाम में रिपीट होने के भी चांसेस रहेंगे। जहां तक आज की इस Assessment Worksheet की बात है तो इसमें हम पद परिचय, वाच्य, रचना के आधार पर वाक्य भेद और रस पर आधारित कुछ आसान से प्रश्नों को हल करेंगे। ठीक, तो पद परिचय क्या होता है, जैसा कि हमने पिछली वर्कशीट में समझा था कि जैसे आपका खुद का इंट्रोडक्शन होता है, परिचय होता है ना कि आपका नाम, आप कहाँ से हो, कौन सी क्लास में हो, कौन से सेक्शन में हो, आपकी हॉबी क्या है, वो आपका परिचय होता है। ऐसे ही पद का परिचय होता है। अब ये पद क्या होता है कि जो वाक्य हम बोलते हैं तो वाक्य में जो भी शब्द होते हैं हर शब्द का एक अपना परिचय होता है कि वो संज्ञा है, सर्वनाम है, विशेषण है, क्या है वो, ओके, वो पद परिचय कहलाता है। ऐसे ही वाच्य होते हैं। वाच्य से हमें पता चलता है कि जो वाच्य है इसमें कर्ता प्रधान है, कर्म प्रधान है या फिर भाव प्रधान है, उसको हम वाच्य बोलते हैं। इसका भी अभ्यास कर चुके हैं। तीसरा, रचना के आधार पर जो वाक्य होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। वो होते हैं आपके सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्रित वाक्य, इनकी भी बात कर चुके हैं। और चौथा रस। रस मतलब जब हम किसी कविता को या किसी साहित्य को पढ़ते हैं, कहानी को पढ़ते हैं, उपन्यास को पढ़ते हैं या सुनते हैं, तो जब हमारे मन में पैदा होता है कि वाह मज़ा आ गया, ये जो भाव पैदा होता है, वाह मज़ा आ गया, वो जो भाव है उसको हम रस बोलते हैं। ओके, रस नौ जमा में दो, यानी कि नौ प्रमुख रस माने जाते हैं। इसके अलावा वात्सल्य और भक्ति को हम शामिल कर लें तो हमारे रसों की संख्या ग्यारह हो जाती है। तो इन्हीं पर आधारित कुछ आसान से प्रश्न देंगे जिनको हमें हल करना है। तो आज की जो हमारी इस वर्कशीट है इसको आपको क्विज की तरह लेना, ठीक, क्योंकि ये आप प्रैक्टिस कर रहे हो तो क्विज की तरह लेना। जैसे ही मैं प्रश्न आपके साथ डिस्कस करता हूँ, आपके ये ऑप्शन मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, उसके बाद आपको अपना आंसर गैस करना है और टोटल स्कोर आपका क्या रहता है वो आप कमेंट सेक्शन में मेरे साथ शेयर कर सकते हो। पहला जो हमारा प्रश्न दिया गया कि वाक्य में प्रयुक्त शब्द क्या कहलाते हैं, ये हमें बताना है। पहला है उनको शब्द ही बोलते हैं, दूसरा उनको पद बोलते हैं, तीसरा उनको वर्ण बोलते हैं और चौथा उनको पदान्वय बोलते हैं। तो इसमें सही जो आपका विकल्प रहेगा वो रहेगा बी, वाक्य में प्रयुक्त शब्दों को हम पद बोलते हैं। ठीक, तो बी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। दूसरा आपका प्रश्न दिया गया पद परिचय के स्थान पर अन्य शब्द प्रयुक्त होते हैं, यानी कि पद परिचय को और क्या कह सकते हैं। तो पहला विकल्प है उसे हम पद व्याख्या कह सकते हैं, दूसरे से हम पदान्वय कह सकते हैं, तीसरा ए और बी दोनों, सी जो आपका विकल्प है ए और बी दोनों हो सकते हैं, और डी है इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो करेक्ट आंसर रहेगा वो रहेगा सी, ए और बी दोनों, यानी इनको हम पद व्याख्या भी कह सकते हैं और इसको हम पदान्वय भी कह सकते हैं। क्लियर। तीसरे प्रश्न को देखिए। तीसरा हमारा प्रश्न है लिंग, वचन, पुरुष, कारक आदि के कारण पदों में जब विकार पैदा होता है, ओके, उसमें जब बदलाव आता है तो उसको हम क्या कहते हैं। पहला उसे हम अविकारी कहेंगे, उसे हम विकारी कहेंगे, उसे हम अनुभाव कहेंगे, उसे हम संचारी भाव कहेंगे। तो सही आपका विकल्प रहेगा वो रहेगा विकारी शब्द। विकारी शब्द कौन से होते हैं? जिनमें लिंग के अनुसार, वचन के अनुसार, जैसे बच्चा, बच्चे, बहुत सारे हो गए तो बच्चे हो गए ना, तो ये क्या विकारी शब्द है। जैसे वह खाना खाता है, वह खाना खाती है, अब खाता और खाती लिंग के अनुसार उसमें बदलाव आ गए तो ये विकारी शब्द कहलाते हैं। अविकारी होते हैं जिसमें लिंग, वचन, कर्म यानी किसी भी आधार पर कोई बदलाव नहीं होते। ठीक, तो यहाँ पर बी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। चौथा आपका प्रश्न है, शिक्षक द्वारा कक्षा में वाद विवाद प्रतियोगिता आयोजित की गई, वाक्य में प्रयुक्त वाच्य कौन सा है? यहाँ पे जहां पर भी द्वारा आता है वहां पे क्रमवाच्य होता है। ओके, तो यहाँ पे ऑप्शन देखिए, पहला कर्तृवाच्य, दूसरा आपका क्रमवाच्य, तीसरा आपका भाववाच्य, चौथा करणवाच्य। तो इसमें आपका क्रमवाच्य रहेगा, बी आपका सही विकल्प रहेगा। ओके, तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन टू फोर के एक बार दोबारा से आंसर्स को टैली कर लीजिए। तो पहला जो आपका प्रश्न है उसका आंसर बी रहेगा पद, दूसरा जो आपका प्रश्न है उसका आंसर रहेगा सी, ए और बी दोनों, तीसरा जो आपका प्रश्न है उसका सही आंसर रहेगा आपका बी विकारी, चौथा जो आपका प्रश्न है उसका सही आंसर आपका रहेगा बी क्रमवाच्य। उसके बाद नेक्स्ट पांचवा हमारा प्रश्न है, चलिए उसको देखते हैं। फिफ्थ आपका क्वेश्चन दिया गया, मुझसे पढ़ा नहीं जाता, इस वाक्य में प्रयुक्त वाच्य कौन सा है? ओके, तो यहाँ पे ऑप्शन दिए गए, पहला कर्तृवाच्य, दूसरा करणवाच्य, तीसरा क्रमवाच्य, चौथा भाववाच्य। तो इसमें सही विकल्प आपका रहेगा डी, यहाँ पर भाववाच्य, भाव की प्रधानता है। ठीक, उसके बाद छठा आपका प्रश्न है, बच्चे मैदान में खेल रहे हैं, रचना के आधार पर ये किस प्रकार का वाक्य है? पहला ये सरल वाक्य है, दूसरा ये संयुक्त वाक्य है, तीसरा ये मिश्र वाक्य है, चौथा ये करण वाक्य है। तो वो वाक्य है जिसमें केवल एक ही उद्देश्य हो, एक ही विधेय हो, यानी कि एक ही काम की बात की गई हो। ओके, तो उसको हम बोलते हैं सरल वाक्य। तो ये आपका सरल वाक्य रहेगा, ए सही विकल्प रहेगा। सातवां आपका प्रश्न है, मैं जानता हूं कि बारिश होने वाली है, मैं जानता हूं कि बारिश होने वाली है, इसमें उपवाक्य का भेद लिखना है। तो जहां पर की का प्रयोग किया जाता है, तो इसकी मैंने एक ट्रिक बताई थी कि की देख लीजिए, ठीक, कंफ्यूज नहीं होना, तो वो होते हैं संज्ञा उपवाक्य। तो इसमें आपका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये संज्ञा उपवाक्य है। आठवां आपका प्रश्न दिया गया, वे भाव जो मन में स्थायी रूप से रहते हैं उनको क्या कहते हैं? पहला विकल्प है उसको अनुभाव कहेंगे, दूसरा उसे विभाव कहेंगे, तीसरा उसे स्थायी भाव कहेंगे, चौथा उसे संचारी भाव कहेंगे। तो इसमें आपका जो करेक्ट आंसर रहेगा वो सी रहेगा, वे भाव जो मन में स्थायी रूप से स्थापित रहते हैं उनको हम स्थायी भाव कहते हैं। जैसे किसी को देख करके प्यार उमड़ना, प्रेम पैदा होना, लगाव पैदा होना, वो स्थायी भाव है, तो स्थायी भाव ही कहेंगे इसे। ठीक, उसके बाद नौवां जो आपका प्रश्न रहेगा, नौवां प्रश्न दिया गया कि यहाँ पर श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या होता है ये हमें बताना है। ओके, तो इसमें फोर हमें विकल्प दिए गए, चार विकल्प है। पहला है उत्साह, दूसरा रति, तीसरा निर्वेद और चौथा ममता। तो जो श्रृंगार रस है उसका स्थायी भाव रति होता है, बी आपका सही विकल्प रहेगा। दसवां आपका प्रश्न है, बोले चिते परशु की ओरा, रे सठ सुनही सुभाव न मोरा, बालकू बोली बंधो नहीं तो ही, बालकू मुनि जड़ जान ही मोही।
अब इस पद में रस कौन सा ये हमें बताना है। तो पहले मैं अर्थ बता देता हूँ कि यहाँ पर परशुराम जी है, वो अपने फरसे की तरफ इशारा करते हुए कहते हैं कि रे सठ, सठ का मतलब होता है मूर्ख, कि हे मूर्ख सुने ही स्वभाव न मोरा, क्या तुमने मेरे स्वभाव के बारे में नहीं सुना है कि मैं कितना क्रोधित हूँ, क्या तुम्हें यह ज्ञात नहीं है? बाल को बोली बंधो नहीं तो ही, कि तुम्हें बालक समझकर अभी तक मैं माफ करा था, क्षमा करा था, कुछ नहीं कह रहा था। केवल मुनि जड़ जान ही मोई, कि तुमने तो मुझे केवल मुनि साधारण साधु ही समझ दिया। तो यहाँ पर हमें रस बताना है। तो चार विकल्प दिए गए। पहला ये श्रृंगार रस है, प्यार की बात नहीं हो रही ना, श्रृंगार रस नहीं है। दूसरा ये रौद्र रस है, रौद्र रस मतलब क्रोध की बात हो रही है तो वहाँ पे रौद्र रस होता है, तो यहाँ पे क्रोध की बात है तो बी हमारा सही विकल्प हो जाएगा। भयानक रस भी यहाँ पर नहीं है और विभत्स रस भी यहाँ पर नहीं है, तो बी आपका करेक्ट आंसर रहेगा, क्योंकि यहाँ पर क्रोध है, वो रौद्र रस का स्थायी भाव होता है, तो यहाँ पे भी क्रोध की बात की जा रही है। ठीक, तो एक बार फिर से देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर जो आपका सिक्स्थ है, छठा जो आपका प्रश्न है, उसमें ए सही विकल्प रहेगा। सातवें प्रश्न में सी सही विकल्प रहेगा। आठवां जो आपका प्रश्न है उसमें सी सही विकल्प रहेगा। नौवां जो आपका प्रश्न है श्रृंगार का स्थायी भाव कौन सा होता है, तो वो रति होता है, बी सही विकल्प है। और जो दसवां प्रश्न है इसमें रौद्र रस है, तो बी आपका सही विकल्प हो जाएगा। तो ये थी हमारी आज की Assessment Worksheet. उम्मीद करता हूँ सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो, ये वर्कशीट अच्छी लगी तो इस वीडियो, इस वर्कशीट को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आपके Class 10 सोशल साइंस का कंप्लीट सिलेबस हो चुका है, सभी चैप्टर्स डिटेल में हमने कर लिए, सभी चैप्टर्स के एमसीक्यूज हो चुके हैं, 80% आपका इंग्लिश का सिलेबस भी हो चुका है। ओके, एमसीक्यूज भी आ चुके हैं और डिटेल में भी चैप्टर्स हो चुके हैं जो टर्म 1 के। हिंदी का आपका 40% के आसपास सिलेबस हुआ है, जैसे आपके जो पार्ट हैं साहित्य के वो हमने कर लिए, लेकिन कविताएं आपकी रहती है, अभी तक हमने 2 कविताएं की है और इसके अलावा व्याकरण का कार्य भी रहता है, तो 1 या 2 दिनों में सारी व्याकरण आपको करवा दी जाएगी। और ये कहाँ पर मिलेंगे, Class 10 एसएस का जो है आपको उसको लिए प्लेलिस्ट में जाना है, Class 10 social science genius batch, सभी वीडियोज़ आपको वहाँ पर मिल जाएंगे। और हिंदी और इंग्लिश के एमसीक्यूज़ की बात है तो इसके लिए आपको Class 10 इंग्लिश और हिंदी एमसीक्यूज़ है वो प्लेलिस्ट सर्च करनी, वहाँ पर आपको सभी वीडियोज़ मिल जाएंगे। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।